पूरी दुनिया में ये व्यवस्था हुई कि आदमी इतना ज़्यादा बिजी रहता है उसे कम से कम हपते में एक दिन छुट्टी मिलनी चाहिए बाद में बात चली कि दो दिन छुट्टी हो अब उस छुट्टी का उपयोग क्या करे आदमी छुट्टी का उपयोग है जहां हम अपना पर्स खाली करते हैं बैग खाली करते हैं दोबारा से उसको जमाते हैं अगले हपते के तैयारी करते हैं उसी के साथ में कहा है कि अगले हपते के लिए दिमाग भी खाली करो दिमाग में भरेवे कच्छे को साप करो अपने अंदर थोड़ी देर के लिए खाली पन लाओ तो मज़ा तब है जब आप घर में गंटा दो गंटा अलग जाकर पोने में चुपचाप बैठो जब आपके पास आपका मुबाइल फोन भी काम ना करे ये वाटसैप ये फेस्बूक ये जो भी कुछ है आपके पास क्योंकि और कोई बुक पढ़े न पढ़े आदमी आज कल फेस्बूक जरूर पढ़ता है फेस्टू फेस बात नहीं करेगा लेकिन फेस्बूक पर बात जरूर करेगा तो आप सब तरह से बाहिये वातावन से अपने आपको खाली करके थोड़े देर खुद के साथ बैठिये और कुछ देर तो बिलकुल इतने खाली हो जाईए इतने शान्त हो जाईए कि आपको सोचे ही नहीं आप देखना कितना आराम मिलेगा आपको बहुत शान्ती मिलेगे शक्ती मिलेगे पुरे ब्रह्मान में फैली भी जो उर्जा है उसका टैन परसेंट भाग हम अपनी तरफ जो खीचते हैं वो नींद में मिलता है नींद में आपका रूपांतरन होता है आपको नया बनाया जाता है आप पूरे ठकेवे होते हैं ना पूरे दिन के तो जैसे आप नींद में जाते हैं हैं, damaged cells हैं, आपके neurons हैं, आपके muscles हैं, आपके अंग प्रत्यंग हैं, सब में नई उर्जा भरी जाती है, आपकी ठकाउट दूर की जाती है, अगले दिन जब आप जागते हैं, तो इतना ताजा अनुभाव करते हैं, लेकिन तब जब आपका संबन्द बाहर से तूट जाएं, और गहरी नींद आएं, जितनी गहरी नींद, उतनी ज़्यादा ताजगी, हम लोगों के पास जो इतने सारे लोग आते हैं, मन उचाट रहता है, मन में निराशा बहुत रहती है, घबराट होती है, कभी कभी रोने को मन करता है, कभी इरिटेशन होती है, तो सबसे पहले हमें को यह पूछना पड़ता है, नींद कैसी है, यही से तो शिरुवात होती है, हम जब पूछते हैं, कि यह बताईए सबसे पहले, कि आपकी नींद कैसी है, व्यक्ति कहता है, नेंद उचटती है अब नेंद में गड़बड है मस्तिक्स में ही शान्ती नहीं आ पा रही है तो इसका मतलब है कि जो कॉस्मिक एनरजी लगातार बरस रही है और जो युनिवर्सल पावर युनिवर्सल एनरजी जो चारुतर फैली भी है उसे खीचने का जो मौका आपके अंदर नेंद में मिलता है आपका जो रिसीवर ब्रहमांड को अपनी तरफ खीचने के लिए ब्रहमरंदर में लगा हुआ है आपका वहां से संपर्क टूटता है नेंद आपको बहुत कुछ देती है उससे भी जादा कुछ मिलेगा आपको ध्यान में ध्यान में चालिस प्रतिशत ब्रहमांडिय और जग रहन करते हैं आप और अगर आप खाली होकर शान्त होकर बैठें तो भी आप चार्ज होने लग जाते हैं इसलिए एकांत में बैठें जरूर जापान का एक ध्यान गुरू एक प्रोफेशर को समझाता है जब वो आकर ये पोचता है कि मैं बहुत पढ़ाई की एक पूरा लाइबरेरी बन गया हूँ मन में शान्ती नहीं है मैं चाहता हूँ कि आप मुझे पर कृपा करें और मेरा ध्यान लगना शुरू हो जाए और मेरे अंदर भी वो आनंद की किरन उतरे जो आप में बहती है तब उन्होंने एक कौफी का प्याला हाथ में ले रखा था एक मग में उनके कुछ चाहे रखी वी थी सामने केटल तो केटली की तरफ उन्होंने इशारह किया प्रोफेसर से इसमें और भर दीजी आप वो डालता चला गया तो जब वो पूरा भर गया तो गुरु फिर कहते और डालिये डालते जाएए जैसे वो डालते गये तो वो कब से बाहर गिरना शुरू हो गया प्रोफेसर रुका आओ बोला अब और डालूँगा तो यह सारा यहां बह जाएगा नीचे अब गुरु मुस्कर आते हैं अब मुस्कर आकर उसके तरफ देखकर कहते हैं प्रोफेसर और इसमें नहीं डाला जा रहा है क्या बोले महराज यह पहले भरा हुआ है जोर से हसने लगे बोले तू भी पहले ही इतना भरा हुआ है कि मैं उसमें कुछ डालना चाहता हूँ वो सारा बाहर ही गिर जाएगा इसलिए पहले खाली होके आ कि मैं कुछ भरूँ अब वो कहता महराज मैं तो आप से ध्यान सीखने आया हूँ इसमें सत्य प्रवेश करे मेरे अंदर मेरा आनन्द प्रवेश करे तो आप कहा मुझे दूसरी बात समझा रहे हैं तब गुरु कहता है कि देखो ये जो दुनिया दुनिया की बातें तुमने अपने अंदर भर रुखी है ये जब तक बाहर नहीं निकलेगी तब तक वो आनंद रस तुमारे अंदर प्रवेश करेगा ही नहीं इसलिए पहले एक टेक्निक सीखो कि अपने को खाली कैसे करना है खाली होने का मतलब ही है शांत होना और खाली होने का मतलब ही है प्रेमपूर्ण होना और खाली होने का मतलब ही है मदूर होना और खाली होने का ही मतलब है कि वो जो परमानंद है वो तो आपकी तरफ आना चाहता है जैसे तुम खाली हो जाओगे वो भरना शुरू हो जाएगा इसलिए पहले खाली करना सीखिया